शादी के बाद रानो चिड़िया अपने छोटे से परिवार में बहुत खुश थी, क्योंकि टुन्नू चिड़े की एक छोटी सी चूड़ियों की दुकान थी। वो अपनी दुकान में तरह तरह की चूड़ियाँ बेचा करता, जो पक्षियों को बहुत पसंद आती। अरे ओ चूड़ी वाले भैया, मुझको नौ दर्जन चूड़ियाँ दे दो, चार गुलाबी और पाँच दर्जन लाल वाली।
अरे बहन जी, हर बार तो आप एक दो दर्जन चूड़ियां ही खरीदती हो, फिर आज इतनी कैसे?
आज मैं अपने मायके जा रही हूँ और मेरी भाभियों को आपकी चूड़ियाँ बड़ी पसंद आती हैं, तो बस उनके लिए ही खरीद रही हूँ। फिर वो महिला पक्षी चूड़ियों के रुपए देकर वहाँ से चली जाती है।
अरे वाह, आज तो सुबह सुबह ही हजार रुपए की बिक्री हो गई। भगवान करे मेरी ये दुकान ऐसे ही चलती रहे और मैं अपने परिवार की हर जरूरत को पूरा करता रहूं।
इस तरह से टुन्नू चिड़ा बहुत खुश हो रहा था। थोड़ी दूरी पर दो शराबी दोस्त शराब पी रहे थे और वे दूर से टुन्नू चिड़े को ही देख रहे थे।
कालू दोस्त देख, यहाँ हमारे पास शराब पीने के लिए एक भी रुपया नहीं है और उस टुन्नू चिड़े की सुबह सुबह हजार रुपए की बिक्री हो गई।
बिल्लू दोस्त, वो एक दुकानदार है, वो भी चूड़ियों का, रुपयों की कोई कमी नहीं है उसके पास।
कालू दोस्त, अगर ये चूड़ियों का मालिक हमारा दोस्त बन जाए तो शराब पीने की सारी टेंशनें ही खत्म हो जाएगी।
बात तो एकदम सही कही तूने, पर ये चिड़ा शराब को छूता तक नहीं है, फिर कैसे ये हमारा दोस्त बन पाएगा?
बनाएंगे हम इसे तो अपना दोस्त पक्का ही बनाएंगे और एक दिन ज्यादा नशा करा के इसकी सारी कमाई और दुकान में जितनी भी चूड़ियां हैं सबको लेकर भाग जाएंगे।
तो ठीक है, तुम उसको अपनी झूठी दोस्ती के जाल में फंसाओ।
नहीं कालू, मैं ये काम नहीं कर सकता क्योंकि हम उल्लुओं से कोई दोस्ती नहीं करना चाहता, इसलिए चिड़े को तो तुम्हें ही अपना दोस्त बनाना होगा।
ठीक है, अभी तो मैंने नशा किया हुआ है, मैं कल जाऊंगा इसकी दुकान पर।
ऐसे बातें करके वे दोनों बहुत खुश होते हैं और शाम हो जाती है। टुन्नू चिड़ा चूड़ियां बेचकर अपने घर चला जाता है और अपने दिन भर की कमाई रानो चिड़िया को दे देता है।
रानू जी, अब तो मेरी बनाई हुई चूड़ियाँ दूर दूर के पक्षियों को भी पसंद आ रही हैं। लगता है हम बहुत जल्दी अमीर पक्षी बनने वाले हैं।
सच में टुन्नू जी, अगर आपकी चूड़ियाँ इतनी ही पसंद आ रही हैं तो मुझे भी चूड़ियाँ बनाना सिखा दें, फिर मैं भी चूड़ियाँ बनाया करूँगी।
नहीं नहीं, चूड़ियाँ बनाने के लिए तो मैं ही काफी हूँ। आप तो बस मेरी बेटी और इस घर का ध्यान रखें, वही मेरे लिए सब कुछ है।
फिर वो सभी भोजन खाते हैं और सो जाते हैं। अगली सुबह टुन्नू की दुकान पर kalu kauwa आता है और उससे कहने लगता है,
मालिक जी दया करें, कृपया मुझे कुछ खाने को दे दें, रात से भूखा हूँ। ये तो चूड़ियों की दुकान है, मैं आपको ये पैसे देता हूँ, आप आगे से खरीद कर कुछ खा लेना। आप बहुत अच्छे पक्षी लगते हो, क्या मेरी थोड़ी सी मदद कर सकते हो? हाँ हाँ बोलो, अब आपको क्या चाहिए, मैं आपकी मदद जरूर करूँगा। मालिक जी, आपकी इतनी बड़ी दुकान है, अगर मुझे यहाँ कुछ काम मिल जाता तो मांग कर खाने की नौबत खत्म हो जाएगी। अरे नहीं नहीं, मेरे पास इतना काम नहीं है, आप ये पैसे लें और कहीं दूसरी जगह पर काम खोजें। मालिक जी, मैं रोज यहाँ सुबह सुबह झाड़ू लगा दिया करूँगा, इसके बदले आप मुझे थोड़ा सा भोजन दे देना, पर कृपया मुझे काम दे दें। ठीक है, अब रोना बंद करो, झाड़ू लगाने के साथ साथ दुकान की थोड़ी सफाई भी कर दिया करना, मैं तुम्हें पचास रुपए दे दिया करूँगा।
टुन्नू चिड़े की ये बात सुनकर kalu kauwa मन ही मन बहुत खुश होता है और अपना साफ सफाई का काम करने लगता है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। अब तो कालू और टुन्नू चिड़े में पक्की दोस्ती हो गई थी। वो खाना भी साथ साथ खाते हैं।
कालू, इतनी देर कहाँ लगा दी, कोई परेशानी तो नहीं है? नहीं नहीं, मुझे कोई परेशानी नहीं है, मैं तो ये शराब की बोतल लेने गया था, बस वहीं पर थोड़ी देर लग गई। कालू, क्या तू शराब पीता है? मैं तो इसे छूता तक नहीं, तू भी शराब पीना छोड़ दे। टुन्नू, तूने अभी तक शराब को छुआ नहीं है, इसीलिए इसका स्वाद भी नहीं जानता, पर कोई बात नहीं, मेरे साथ तुझे शराब तो आज पीनी पड़ेगी।
फिर kalu kauwa टुन्नू चिड़े को अपनी कस्में दे देकर शराब पिला ही देता है। उस दिन के बाद अब वो दोनों अक्सर शराब पिया करते।
बिल्लू, बस बहुत हुआ, आज रात मैं अपना काम खत्म कर दूंगा।
जो भी करना ध्यान से करना, उस टुन्नू चिड़े को तुझ पे जरा भी शक नहीं होना चाहिए। मैं रात को तेरा इंतजार करूंगा।
फिर कालू कौवा टुन्नू चिड़े की दुकान पर चला जाता है और उससे कहने लगता है,
टुन्नू चिड़े, आज मेरा जन्मदिन है और तेरे सिवा तो मेरा इस जंगल में कोई नहीं है, तो क्या मैं तेरे साथ अपना जन्मदिन मना सकता हूँ? अरे कालू, जन्मदिन की तुझे बहुत बधाइयाँ, और ये भी कोई पूछने की बात है, हम दोनों मिलकर तेरा जन्मदिन मनाएंगे।
इस तरह से कालू कौवा टुन्नू चिड़े से झूठ बोल देता है और जन्मदिन के बहाने उसे खूब शराब पिलाता है और देर रात भी हो गई थी।
ये टुन्नू तो पूरी तरह से नशे में धुत हो गया है, अब मैं जल्दी जल्दी अपना काम करता हूँ।
फिर कालू कौवा टुन्नू के सारे पैसे ले लेता है और सारी चूड़ियों को एक बड़े से बैग में भर लेता है। वो दुकान से जाने ही वाला था कि तभी टुन्नू चिड़ा बोलता है,
मुझे भी अपने साथ ले चलो दोस्त, मुझे भी अपने साथ ले चलो। मेरी रानो, मेरी बेटी मेरा इंतजार कर रही होंगी। इसे भी अपने साथ ही ले चलता हूँ, रास्ते में कहीं भी छोड़ दूंगा।
ऐसे सोचकर कालू टुन्नू को अपने साथ ले जाता है। वो थोड़ी दूरी पर टुन्नू को एक सुनसान जगह में छोड़ देता है।
आ गया है मेरा घर, मेरा घर कहाँ है? कोई मुझे मेरा घर दे दो।
बेचारे टुन्नू चिड़े को तो कुछ भी नहीं पता था कि उसे किस दिशा में जाना है। वो तो यूं ही उड़े जा रहा था। तभी सामने से एक उड़ते हुए वाहन से उसकी टक्कर हो जाती है और वो जमीन पर गिर जाता है। ना जाने कितनी रात हो गई है और टुन्नू जी अभी तक घर नहीं लौटे। आज से पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ। ऐसे सोचकर रानो चिड़िया अपने पति को ढूंढने चली जाती है। रास्ते में उसे टुन्नू चिड़ा बेहोश मिलता है। वो उसे जल्दी से पास के अस्पताल में भर्ती कराती है।
देखिए रानो जी, इनका एक्सीडेंट बहुत बुरी तरह से हुआ है, जल्दी ही इनका ऑपरेशन करना होगा वरना इनकी जान जा सकती है।
आप कैसे भी करके मेरे टुन्नू जी को बचा लें, उनके सिवा हमारा कोई नहीं है।
ठीक है, तीन लाख रुपए जल्दी से जमा करा दो, हम ऑपरेशन की तैयारी करते हैं।
फिर रानो चिड़िया रुपयों का इंतजाम करने अपने घर चली जाती है। ये क्या, ये तो बस नब्बे हजार रुपए हैं, बाकी के रुपए कहाँ से आएंगे? मैं दुकान पर जाती हूँ, शायद वहाँ से भी कुछ पैसे मिल जाएंगे।
फिर चिड़िया तेजी से उड़ती है और दुकान पर चली जाती है, परंतु वहाँ तो कुछ भी नहीं था। हे भगवान, दुकान तो सारी खाली पड़ी है, लगता है कोई चोर सब ले गया। अब मैं क्या करूँ, टुन्नू जी को कैसे बचाऊंगी? फिर रानो चिड़िया थोड़े से पैसे को ही लेकर अस्पताल जाने लगती है, परंतु तेज उड़ते हुए उसके पैसों की पोटली नीचे तालाब में गिर जाती है और उसके सारे रुपए तालाब में डूब जाते हैं। हे भगवान, ये मुझसे क्या अनर्थ हो गया, सारे रुपए तो तालाब में गिर गए, अब मेरे टुन्नू जी का क्या होगा? ऐसे कहकर चिड़िया वहाँ पर रोने लगती है। तभी तालाब से कुछ आवाज आती है और पैसों की पोटली और एक बड़ा सा बैग तालाब के किनारे आ जाता है।
चिड़िया रानी, आप दुखी ना हो, मैंने आपकी पैसों की पोटली को कुछ नहीं होने दिया।
आप कौन हो? कृपया कर मेरे सामने आओ।
मैं तालाब बोल रहा हूँ। मैंने आपकी सारी बातें सुनी तो मैंने आपकी मदद करने का निश्चय किया।
तालाब जी, मेरी तो बस ये पोटली थी, ये बैग मेरा नहीं है, ये शायद किसी और पक्षी का होगा।
चिड़िया रानी, इस बैग को खोलकर देखो।
फिर चिड़िया उस बैग को खोलती है और चौंक जाती है, क्योंकि वो बैग तो सोने की चूड़ियों से भरा हुआ था।
ये बैग चोर कौवे का है, वो इसे लेकर जा रहा था कि तभी तालाब में गिर गया। आपको इनकी ज्यादा जरूरत है तो आप इन्हें ले जाएं।
तालाब जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं चलती हूँ, मेरा पति अस्पताल में भर्ती है, मुझे ऑपरेशन की फीस जमा करानी है। चिड़िया ने अपने पति की बनाई चूड़ियों को पहचान लिया था, परंतु वो जानती थी कि तालाब ने ही अपने जादू से साधारण चूड़ियों को सोने में बदल दिया है। ये सोचकर चिड़िया वहाँ से चली जाती है और अपने पति की जान बचा लेती है।
कालू, रुपए और चूड़ियाँ कहाँ हैं?
बिल्लू, तेज उड़ते समय चूड़ियों का बैग तालाब में गिर गया और सारे पैसे भी।
झूठ मत बोल कालू, तुझे अच्छे से पता है उन चूड़ियों की कितनी कीमत है, इसलिए तू चूड़ियों को कहीं पर छुपा आया है, चोर कहीं का।
क्या कहा? मैं तुझे चोर लगता हूँ?
हाँ हाँ, तू है एक नंबर का चोर, तभी तो बैग को चुरा कर छुपा आया।
फिर दोनों दोस्तों में बहस शुरू हो जाती है और एक दूसरे को इल्जाम लगाते लगाते मारने लगते हैं और फिर दोनों ही मर जाते हैं। तो प्यारे दोस्तों, हमें इस कहानी से सीख मिलती है कि हमें कभी भी दूसरों का बुरा नहीं सोचना चाहिए।
Tuni chidiya, मैं अब आपके साथ नहीं रह सकता, मुझे ये शादी तोड़नी है।
टुन्नू जी, आखिर ऐसा क्या हुआ है जो आप मेरे साथ नहीं रहना चाहते?
शादी के बाद मुझे लगा मैं अमीर हो जाऊंगा, लेकिन आपके बूढ़े पापा ने ऐसा कुछ भी नहीं दिया। ऊपर से आप दोनों का खर्चा भी मुझे ही उठाना पड़ता है, इसीलिए मैं इस बंधन से आजाद होना चाहता हूँ।
टुन्नू जी, मैं इस छोटी सी बच्ची को लेकर कहाँ जाऊंगी? मुझ पे ना सही, लेकिन अपनी बेटी पर तो दया करें।
दया? दया ही तो करता आया हूँ अब तक, जो तुम दोनों को अब तक अपने घर में रखा। Tuni chidiya, तेरी समझ में नहीं आता है जो तू टुन्नू जी के पीछे ही पड़ी जा रही है। वो तुझसे छुटकारा पाना चाहते हैं और मुझसे शादी करना।
मुझे सब पता है नीलो, सब कुछ तेरा ही किया धरा है। मेरा घर उजाड़ते समय तुझे शर्म तो नहीं आ रही होगी।
टुन्नू, इस टूनी से कहिए कि अब यहाँ से चली जाए, वरना मेरा दिमाग खराब हो गया तो मैं ही यहाँ से चली जाऊंगी। Tuni chidiya, आप अपने बूढ़े पापा के घर क्यों नहीं चली जाती? वो तुम दोनों का पेट आराम से भर देगा।
टुन्नू जी, मैं आपको हमेशा के लिए छोड़ कर जा रही हूँ, लेकिन आप याद रखना, जिस गरीबी के कारण आपने मुझे छोड़ा है, इसी गरीबी के कारण एक दिन आपको भी छोड़ा जाएगा। ऐसा कहकर Tuni chidiya अपनी बेटी को लेकर वहाँ से चली जाती है और दुखी मन से एक पेड़ के नीचे बैठ जाती है। मैं पिताजी के पास नहीं जाऊंगी, वो कितनी मुश्किल से अपना ही गुजारा कर पाते हैं। अगर मैं चलेगी तो और भी चिंता में पड़ जाएंगे। मैं कहीं भी अपना गुजारा कर लूंगी, लेकिन घर नहीं जाऊंगी। ऐसा सोचकर Tuni chidiya रोए जा रही थी। तभी वहाँ पर एक बूढ़ा पक्षी आकर रुकता है, जो कि मिर्चियाँ बेच रहा था।
मिर्ची ले लो, हरी हरी मिर्ची ले लो।
Tuni chidiya आवाज सुनकर चौंक जाती है और जल्दी से मिर्ची वाले पक्षी को देखती है। ये तो पिताजी हैं, कहीं मुझे यहाँ बैठे देखेंगे तो क्या सोचेंगे, मैं जल्दी यहाँ से चली जाती हूँ। ऐसा सोचकर Tuni chidiya उड़ने ही वाली थी कि तभी उसका पिताजी उसके पास आ जाता है।
अरे टूनी बेटा, आप यहाँ क्या कर रही हो? कहीं पर जा रही हो?
हाँ पिताजी, मैं घर को ही जा रही थी, थकने के कारण यहाँ आराम करने बैठ गई।
अगर यही बात है तो अपने पापा से नजरें क्यों चुरा रही हो? सच सच बताओ क्या बात है, वरना मैं अभी टुन्नू जी के घर जाता हूँ।
अपने पापा की ये बात सुनकर चिड़िया उसे सब कुछ बता देती है और जोर जोर से रोने लगती है।
रो मत मेरी बेटी, चुप हो जा, तेरा पापा अभी जिंदा है। शायद उस घर के दरवाजे तेरे लिए बंद हों, लेकिन तेरे अपने घर के दरवाजे हमेशा ही खुले रहेंगे। चल बेटी, अपने घर चल।
फिर पापा चिड़ा अपनी बेटी को लेकर घर चला जाता है। वो भोजन देखता है जो कि थोड़ा ही बचा था।
बेटी, आप ये भोजन खा लें, मैं नदी से आप दोनों के लिए पानी लाता हूँ।
फिर चिड़ा पापा घर से चला जाता है। वो अपने दोस्त मिट्ठू तोते के घर जाता है।
कहो रिंकू भाई, क्या काम है? आज मिर्ची बेचने नहीं गए? मैं मिर्ची बेचने तो गया था, पर वो क्या है कि अचानक से टूनी बेटी आ गई तो भोजन का इंतजाम नहीं कर पाया। आप थोड़ा सा भोजन मुझे दे दो। हाँ हाँ रिंकू भाई, मैंने अभी अभी चावल बनाए हैं, आप ये चावल टूनी बेटी के लिए ले जाओ।
पापा चिड़िया जैसे ही चावल लेकर मुड़ता है तो उसे अपने पीछे टूनी चिड़िया दिखाई देती है। वो उसे देखकर चौंक जाता है। पिताजी, मैं इसलिए आपके पास नहीं आना चाहती थी। मुझे पता है आप अपना गुजारा ही मुश्किल से कर पाते हो। ऐसे में हम दोनों आप पर बोझ नहीं बनना चाहते थे।
चुप कर जाओ टूनी, बेटियां कभी बोझ नहीं होती। अब घर चलो।
फिर वह दोनों अपने घर आ जाते हैं और भोजन खाकर सो जाते हैं। सुबह हो जाती है। टूनी सबसे पहले उठी थी और वह घर का सारा काम निपटा देती है।
बेटी, मैं मिर्ची तोड़ने खेत जा रहा हूँ और फिर उन्हें बेचने बाजार जाऊंगा, तो घर आने में शाम हो जाएगी। आप बुलबुल के घर चले जाना, थोड़ा समय आपका कट जाएगा।
फिर पापा चिड़िया खेत चला जाता है। वो और दिन से भी ज्यादा मिर्चियाँ तोड़ लेता है, फिर उन्हें बेचने चला जाता है।
मिर्ची ले लो, हरी हरी मिर्ची ले लो। अंकल जी, मिर्चियाँ कैसी दी हैं? बेटी, पाँच रुपए की पाव है और बीस रुपए की एक किलो। अरे अंकल जी, आप तो बहुत महंगी मिर्ची दे रहे हो। नहीं नहीं बेटा, मैं कहाँ महंगी दे रहा हूँ, बाकी दुकानदार तो दस की पाव देते हैं, मैं तो पाँच रुपए की दे रहा हूँ। नहीं नहीं अंकल जी, मुझे तो दस रुपए की एक किलो चाहिए। आपकी मर्जी हो तो दें, वरना मैं चलती हूँ। अरे बेटा, दस रुपए की तो बहुत सस्ती है, पर तू ले जा, अगर नहीं बेचूंगा तो भोजन कहाँ से ले जाऊंगा।
ऐसा कहते हुए चिड़ा पापा गोरी कौवी को मिर्ची दे देता है और फिर पक्षी भी उसी रेट में मिर्चियाँ लेना पसंद करते हैं, जिससे चिड़ा पापा को बहुत कम पैसे मिलते हैं। फिर वो मिर्चियाँ बेचकर अपने घर आ जाता है। पिताजी, क्या इस बार खेत में मिर्चियाँ कम लगी हैं जो इतने कम पैसों में बिच पाती हैं?
नहीं टूनी बेटा, मिर्ची तो खूब लगी है, पर इस बार रेट बिल्कुल अच्छा नहीं है, कोई एक रुपया भी बचत का नहीं देता।
कोई बात नहीं पिताजी, हम इतने में ही गुजारा कर लेंगे। फिर वह तीनों अचार से रोटी खाते हैं। तभी चिड़िया को एक आइडिया आता है। पिताजी, क्यों ना हम मिर्ची का अचार बनाकर बेचें, अचार में तो काफी बचत होती है।
हाँ टूनी बेटी, आप ठीक कह रही हो, परंतु अचार बनाने के लिए अचार का सामान लाना पड़ेगा और हमारे पास तो थोड़े भी पैसे नहीं हैं।
पिताजी, आप तोते अंकल से कुछ पैसे उधार ले आओ, हम अचार बेचकर उनके पैसे वापस कर देंगे। फिर चिड़ा पापा ऐसा ही करता है, वो पैसे उधार लेकर सामान ले आता है। पिताजी, अब हम खेत पर चलते हैं और ढेर सारी मिर्चियाँ तोड़ लाते हैं। फिर वह दोनों खेत पर मिर्ची तोड़ने चले जाते हैं। वो खूब सारी मिर्चियाँ तोड़ते हैं, फिर उन्हें घर ले आते हैं। पिताजी, आप ये मिर्ची काटें, मैं तब तक मसाले पीस देती हूँ। फिर Tuni chidiya मसाले पीसती है और अचार बनाना शुरू करती है। फिर शाम होने तक सारा अचार बन जाता है।
वाह टूनी बेटी, अचार से तो बहुत खुशबू आ रही है, लगता है अचार बहुत स्वादिष्ट बना है।
हाँ पिताजी, ये अचार माँ बनाया करती थी। आप एक डब्बा पचास रुपए का बेचना। और सुबह होते ही चिड़िया पापा अचार बेचने चला जाता है। वो एक डब्बा खुला रख देता है, जिसकी महक सारे बाजार में फैल जाती है। अरे बाबा, ये मिर्ची का अचार कितने रुपए का दे रहे हो? खुशबू तो बड़ी प्यारी आ रही है।
बेटा, ज्यादा महंगा नहीं है, बस एक डब्बा पचास रुपए का है।
ठीक है बाबा, आप मुझे दो डब्बे दे दो। फिर कबूतर अचार खरीद कर वहाँ से चला जाता है। फिर और पक्षी वहाँ पर आ जाते हैं और अचार खरीद कर ले जाते हैं। कुछ ही देर में सारा अचार बिक जाता है।
आज तो बहुत अच्छी कमाई हुई है, आज से पहले इतनी महंगी मिर्ची कभी नहीं बिची।
पिताजी, आपका अचार बेचने का पहला दिन कैसा रहा?
टूनी बेटी, पहले ही दिन सारा अचार बिच गया, अगर और होता तो वो भी बिच जाता।
ठीक है पापा, कल से और भी ज्यादा अचार बनाऊंगी। आप इन पैसों से अचार का सामान ले आएं। अब टूनी दिन रात मेहनत करके अचार बना रही थी और उसका बनाया हुआ अचार सभी पक्षी पसंद करने लगे थे। इस तरह से उनकी रोज की आमदनी बहुत अच्छी होती है। फिर कुछ महीनों में ही उनकी सारी गरीबी दूर हो जाती है और वह जंगल के सबसे बड़े पक्षी बन जाते हैं।
बेटी, आपके कारण ही मैं आज बड़ा पक्षी बन पाया हूँ। आप तो लक्ष्मी का रूप हो। उस टुन्नू चिड़े को क्या पता जो आपको घर से बाहर निकाल दिया।
ऐसे ही वो तीनों बहुत खुश थे और इधर टुन्नू चिड़े का तो बुरा हाल था।
ना तो आप कोई काम करते हो और ना ही अपने घर रहते हो, बस मुफ्त की खाते हो। नीलो जी, आपका बर्ताव कुछ बदला बदला लगता है। आप ऐसा क्यों कर रही हो? मैं तो आपकी सारी बातें मानता हूँ। मेरी बातें नहीं मानोगे तो क्या मुझ पे हुक्म चलाओगे? अब जाओ, कहीं से भी कमा के लाओ। आप आराम से भी तो ये बातें कह सकती हो, इतने ताने सुनाने का क्या काम? मैं गरीब तो पहले से ही हूँ, फिर आप ऐसे क्यों करती हो जैसे आज ही पता चला हो? मुझसे जबान मत लड़ाओ और कहीं जाकर कोई काम धंधा ढूंढो। अगर काम ना मिले तो मेरे घर ना आना, अपने टूटे फूटे घर में जाकर सो जाना।
नीलो चिड़िया की ऐसी कड़वी बातें सुनकर टुन्नू चिड़ा वहां से चुपचाप चला जाता है और कहता है,
अब मुझे पता चल गया, गरीब की इज्जत तो कोई गरीब ही कर सकता है। मैंने अमीर पत्नी के लालच में अपने गरीब टूनी को छोड़ दिया, वो मेरा कितना ख्याल रखती थी।
ऐसा सोचकर टुन्नू चिड़ा Tuni chidiya के घर चला जाता है, लेकिन उसे टूनी का घर कहीं दिखाई नहीं देता। वो आसपास वालों से पता करता है।
आप बता सकते हैं यहाँ पर मेरी पत्नी टूनी रहती थी, अब वो कहाँ है? Tuni chidiya? Tuni chidiya तो कहीं नहीं गई, वो तो इसी घर में रहती है।
तोते की ये बात सुनकर टुन्नू चिड़ा चौंक जाता है और उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता कि तभी Tuni chidiya अपनी बेटी के साथ घर से बाहर आती है।
टूनी जी, मुझे माफ कर दो, मैं अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हूँ।
नहीं टुन्नू जी, मैं आपको कभी माफ नहीं करूंगी। अब मुझे आपकी कोई जरूरत नहीं है। जब थी तब आप नीलो चिड़िया के साथ थे, अब चुपचाप यहाँ से चले जाओ।
टूनी जी, मैंने आपके साथ बहुत बुरा किया, परंतु मुझे अब उसका बहुत पछतावा है। आप कृपया मुझे माफ कर दें।
Tuni chidiya उसकी सारी बातों को अनसुना करके वहां से जा रही थी कि तभी उसकी बेटी कहती है, मम्मा पापा को माफ कर दो, मुझे पापा के भी साथ रहना है। माफ नहीं करोगी तो पापा यहाँ से चले जाएंगे।
अपनी बेटी की यह बात सुनकर चिड़िया रुक जाती है और टुन्नू चिड़े को माफ कर देती है।
मेरी छोटी सी बेटी ने मुझे समझा और मैं इतना समझदार होकर भी ना समझ निकला। मेरी प्यारी बेटी, आप भी मुझे माफ कर दें।
फिर वो सभी पक्षी मिलजुल कर एक साथ रहने लगते हैं और अपने पुराने दिनों को भूल जाते हैं। टुन्नू भी अपने परिवार से मिलकर बहुत खुश था।